Radha Ashtami 2024 Radha Ashtami vrat कब और कैसे करें जानें इस पर्व से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। Radha Ashtami 2024 Radha Ashtami vrat कब और कैसे करें जानें इस पर्व से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि पर राधा अष्टमी व्रत मनाई जाती है। इस खास अवसर पर बरसाने के राधा रानी मंदिर समेत देश भर के किशोरी जी को समर्पित मंदिरों को बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया जाता है और राधा रानी की विधिपूर्वक पूजा अर्चना की जाती है। विशेष चीज़ों का दान किया जाता है। आइए जानते हैं राधा अष्टमी से जुड़ी महत्वपूर्ण बातों के बारे में। राधा अष्टमी का पर्व महत्वपूर्ण माना जाता है। इस वर्ष ये त्यौहार 11 सितंबर को है। राधा अष्टमी पर श्री राधा रानी की पूजा होती है। सनातन धर्म में सभी पर्व को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इसी तरह श्री राधा रानी को समर्पित राधा अष्टमी के त्यौहार का विशेष महत्व है। ये पर्व भगवान श्री कृष्ण जन्माष्टमी के बाद मनाया जाता है। इस दिन साधक व्रत रखते हैं। धार्मिक मान्यता है कि ऐसा करने से किशोरी जी प्रसन्न होती हैं। मान्यता के अनुसार राधा अष्टमी को श्री राधा रानी के अवतरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर आप भी राधा अष्टमी का व्रत रखते हैं तो राधा अष्टमी के आने से पहले जान ले ये व्रत कैसे किया जाता है। आइए जानते हैं इसके बारे में। राधा अष्टमी शुभ मुहूर्त। पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि 11 सितंबर को रात ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर शुरू होगी। वहीं इस तिथि का समापन 11 सितंबर को रात ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर समाप्त होगी। सनातन धर्म में सूर्योदय के से तिथि की गणना की जाती है। ऐसी 11 सितंबर को राधा अष्टमी मनाई जाएगी। इस दिन पूजा करने का शुभ मुहूर्त इस प्रकार है। राधा अष्टमी के दिन राधा अष्टमी की पूजा सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक कर सकते हैं। ऐसे करें राधा अष्टमी व्रत। राधा अष्टमी के दिन ब्रह्म वेला में उठे और दिन की शुरुआत देवी देवता के ध्यान से करें। दैनिक कार्य को करने के बाद गंगा जलयुक्त पानी से स्नान ध्यान करें। अब आचमन करें। हथेली पर जल रखकर तीन बार ग्रहण करें। इस दौरान इन मंत्रों का जाप: केशवाय नमः, ओम नारायण नमः, ओम माधवाय नमः।
श्री हरि केशवाय नमः। घर और मंदिर की विशेष साफ सफाई करें। अब चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर राधा कृष्ण जी की मूर्ति को विराजमान करें। व्रत का संकल्प ले। अब उनका श्रृंगार करें। देसी घी का दीपक जलाकर आरती का कर मंत्र का जाप करें। इसके बाद राधा कृष्ण से जीवन में सुख समृद्धि और शांति में वृद्धि के लिए प्रार्थना करें। दिन भर व्रत रखें। संध्या काल में आरती कर फलहार करें। इसके बाद अगले दिन पूजा अर्चना करने के बाद पारण करें। राधा अष्टमी व्रत के नियम: तामसिक भोजन का सेवन न करें, बड़े बुजुर्गों का अपमान न करें, किसी के प्रति में गलत विचार धारणा न करें, घर को गंदा न रखें, व्रत के दौरान दिन में न सोए। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये radha ashtami vrat video, please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.